हाय स्टूडेंट्स, मैं सोनिया VIDYA GURU से Current Affairs का नया सेशन स्टार्ट करेंगे। ये सेशन September का सेशन है। आप लोगों को लगेगा बहुत दिन हो गए, एक्चुअल में पॉइंट्स बहुत कम थे मेरे पास September के। मैंने अक्टूबर के भी थोड़े पॉइंट्स इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। अक्टूबर का सेशन पूरा करते ही मैं कुछ ही दिन में फिर से अपलोड करूंगी अक्टूबर फर्स्ट के नाम से। सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन देखिए कि कैसे आते हैं एग्जाम में, आपको यहाँ पर दिख जाएंगे इस वीडियो के अंदर। ये मत सोचिए कौन से मंथ का है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया मैं सारा मंथ कोलेट करके पूरा वीक वाइज कुछ नहीं है ऐसा, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लग रहा है जो सीधा एग्जाम में आ जाएगा। तो अगर आप कुछ वीडियोस हमारे चैनल पर देखते हैं जो किसी एक महीने के डले हुए हैं, इसका मतलब वो आपके एग्जाम में आने वाले questions हैं उस महीने में से। तो पूरा ध्यान से देखिए, एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, पक्का से कर देना। कुछ बच्चे देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, प्लीज़ कर दो। चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करना। इतना ख़राब हम नहीं पढ़ाते हैं, मुझे ऐसा लगता है। अगर आपको लगता है कि हम ठीक पढ़ा रहे हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करो। चैनल सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन दबाइए, इससे नोटिफिकेशन आपके पास आएंगे जब भी हम नया वीडियो डालेंगे। पहला क्वेश्चन मैं स्टार्ट कर रही हूँ, आपका टाइम बिल्कुल बर्बाद नहीं करूँगी मैं। पहला क्वेश्चन देखिए अब क्या आ रहा है आपकी स्क्रीन पे। पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हम लोग टॉपिक वाइज Current Affairs पढ़ते हैं, अगर आपको पता हो तो। टॉपिक वाइज Current Affairs के अंदर हम लेटेस्ट अपॉइंटमेंट से स्टार्ट करने वाले हैं। लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स के अंदर हम न्यू प्रेसिडेंट ऑफ मालदीव्स पढ़ने वाले हैं। मालदीव्स आप सबको बहुत पसंद होता है कि नहीं? मालदीव्स चाहे कितना भी महंगा हो, महंगा हो तो मालदीव्स में बात कर रहे हैं मालदीव्स के प्रेसिडेंट की अभी, जिनका नाम है Mohamed Muizzu. Progressive Party of Maldives के हैं ये। नाम पार्टी का याद करना इंपॉर्टेंट होता है। मालदीव्स की मदद करता है इंडिया, आपको बहुत ज़्यादा दिखाई भी देगा, आपको बता दूं तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। और वैसे भी किसी भी नए देश, किसी भी देश के नए प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर बने हो तो आपको जानना वैसे भी ज़रूरी है। तो थोड़ा इंपॉर्टेंस है इस देश का, आप जानते हैं हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये सेशन हिंदी मीडियम में है जो अभी आप देख रहे हो। अगर आप कहीं इंग्लिश मीडियम का, कंप्लीट इंग्लिश मीडियम का सेशन देखने आए थे, that complete English medium session is also there in the playlist, you can go and watch that session also. Hindi medium के सेशन को कंटिन्यू करते हैं। मैंने बताया मोहम्मद मुइजू जो प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव्स के हैं, ये मालदीव्स के नए प्रेसिडेंट बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, deputy chief of naval staff, picture देखिए, रिलेट करने की कोशिश करिए। पिक्चर इसीलिए डाली जाती हैं, कभी बाद में दिख जाएंगे, ये लोग इंपॉर्टेंट होते हैं, कहीं ना कहीं दिखाई दे रहे होते हैं। आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, मैगजीन पढ़ रहे हो, आप बाद में रिलेट कर पाओगे। Deputy chief of naval staff vice admiral Tarun Sobti हो गए। उसके बाद में director general of border roads organisation, BRO की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं, तो बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल जो हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन बन गए हैं। ठीक है, जनरल Lieutenant general general Raghu Srinivasan. Next question में देखिए, एम राजेश्वर राव, एम राजेश्वर राव इन्हें अपॉइंट किया गया है एक बार और दोबारा से आरबीआई का डेप्यूटी गवर्नर, आरबीआई का डेप्यूटी गवर्नर। ध्यान से देखिए किस क्वेश्चन की बात हो रही है। एम राजेश्वर राव हम कह रहे हैं इन्हें आरबीआई का डेप्यूटी गवर्नर दोबारा से अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में नवनीत मुनोत हैं जो कि न्यू चेयरमैन बने हैं association of mutual funds of India के, एम्फी जिसे कहा जाता है, आपको पता होगा। तो ये म्यूचुअल फंड्स वाली ऑर्गेनाइजेशन एम्फी के नए चेयरमैन नवनीत मुनोत। एक बार रिवाइज करते हैं, शायद याद रह जाएगा। क्वेश्चन पहला था new president of Maldives Mohamed Muizzu, progressive party of Maldives के। Deputy chief of naval staff vice admiral Tarun Sobti, director general of border roads organisation lieutenant general general Raghu Srinivasan, M Rajeshwar Rao को दोबारा अपॉइंट किया गया है आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर की तरह, और नवनीत मुनोत नए चेयरमैन एम्फी के, किसके? Association of mutual funds of India. Next question, next segment. Next segment में हमारे पास आया इंडिया इन फोकस का टॉपिक। आप नोट्स बनाते हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, नोट्स के अंदर हेडिंग टाइटल डाला करिए, नीचे सारे के सारे क्वेश्चंस ऐड करने की कोशिश करा करिए, ठीक है। हम कह रहे हैं इंडिया इन फोकस में number one on global innovation index. पहले तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को छोड़ो, कोई भी इंडेक्स जब आता है तो आप तीन चार चीज़ें दिमाग में रख के चला करो। तीन चार चीज़ें जैसे वो इंडेक्स कौन बनाता है, उसमें कौन टॉप पे रहा और इंडिया का रैंक क्या रहा, और अगर लास्ट कोई चीज़ दिमाग में रखने का मन करे तो कितने देशों में से इंडिया का रैंक इतना रहा, वो आपको पता होना ज़रूरी है। बट वो लास्ट प्रायोरिटी है। सबसे पहले वाइपो बनाता है, मतलब world intellectual property organisation, WIPO के नाम से ही जाना जाता है ज़्यादातर। ये हम लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें पूरा पढ़ना पड़ता है, अदरवाइज सारे वाइपो ही बोलते हैं इसको। World intellectual property organisation WIPO बनाता है इस इंडेक्स को जिसे हम कहते हैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, जिसमें स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड नंबर वन पे था, स्विट्जरलैंड जैसा सुनाई देता हुआ स्वीडन नंबर टू पे था, और यूएसए नंबर थर्ड पे। इंडिया का रैंक चालीसवां एक सौ बत्तीस देशों में से, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, India discusses eastern maritime corridor, eastern maritime corridor या फिर नॉर्दर्न पार्ट में, नॉर्दर्न पार्ट में रशिया और इंडिया अपना अपना मैरीटाइम जो है, अपना नेवी वाला जो पार्ट है स्ट्रॉन्ग करना चाहें, अच्छे से ट्रेड करना चाहें, या फिर साउथ चाइना सी में अपनी पकड़ बनाना चाहें, तो आपको ये सारी बातें ना सुनने को मिलेंगी। तो ये हो क्या रहा है, रशिया और इंडिया जो है, रशिया और इंडिया जो हैं अपने मैरीटाइम पर, अपने सी वाले फेज के ऊपर, अपने सी वाले ट्रेड के ऊपर काम करते हुए आपको दिखाई देगा कि चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक, चेन्नई से व्लादिवोस्टोक तक, हम कह रहे हैं व्लादिवोस्तोक नाम से आपको पता चल गया ना, वो व्लादिमीर पुतिन, तो हम कह रहे हैं चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक, रशिया तक, चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक, हम कह रहे हैं इंडिया कह रहा है, इंडिया डिस्कस कर रहा है eastern maritime passage corridor, eastern maritime corridor, eastern maritime passage, sea route की बात हो रही है चेन्नई से व्लादिवोस्तोक तक, ठीक है। डॉक्टर अंबेडकर स्टैचूट, लॉ, नीतियां, स्टैचूट, डॉक्टर अंबेडकर स्टैचूट कह रहे हैं स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, कहां पर ये to be unveiled in Maryland US, Maryland US में, मैरीलैंड यूएस में डॉक्टर अंबेडकर का statue, statute, moment of you know proud for us, statue of equality to be unveiled in Maryland US. India hands over G twenty presidency to Brazil. अच्छा, आपको ये पता है ना, इंडिया अभी प्रेसिडेंसी कर रहा था, आपने सुना ना कि इतना खर्च करना था और कितना खर्च कर दिया, आपको सब पता है। तो हम कह रहे हैं यहाँ पर इंडिया ने अपनी प्रेसिडेंसी खत्म कर दी और उसके बाद में प्रेसिडेंसी जैसे ही यहाँ से ख़त्म हुई, इंडिया ने अपने आप से प्रेसिडेंसी अब ब्राज़ील को दे दी, क्योंकि नेक्स्ट प्रेसिडेंसी ब्राज़ील के पास जानी थी। ब्राज़ील करेगा प्रेसिडेंसी। इससे अब आपसे पूछा जा सकता है कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी अब कौन करने वाला है, तो आप कहेंगे ब्राज़ील। क्वेश्चन ये बनेगा। रिवाइज करते हैं तेजी के साथ। India in focus number one on global innovation index Switzerland, उसके बाद में स्वीडन नंबर टू पे, उसके बाद यूएसए नंबर थ्री पे और इंडिया चालीसवें नंबर पर। एक सौ बत्तीस देश हैं जो ये इसके अंदर, जिनको दिमाग में रख के ये इंडेक्स बनाया गया। कौन सा? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स कौन बनाता है? वाइपो। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स कौन बनाता है? वाइपो बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया ने डिस्कस किया ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर चेन्नई और व्लादिवोस्तोक के बीच में। Doctor Ambedkar statue, statue of equality Maryland US में। India hands over G twenty presidency to Brazil. Next question देखिए, स्टेट न्यूज में अब आपके सामने आएगा कि ई कैबिनेट, बहुत सारी चीज़ें अब हम ई ई करने लग गए, आपको पता है। तो ये आ, पेपर भी बचाने का तरीका होता है, डिजिटाइज करना भी तरीका होता है, तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मैटर करती हैं। इसीलिए ई कैबिनेट वाली बात करते हुए ई कैबिनेट सिस्टम जो है लॉन्च किया गया त्रिपुरा के अंदर। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना लॉन्च्ड इन अरुणाचल प्रदेश।
मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना लॉन्च्ड इन अरुणाचल प्रदेश। श्रमिक कल्याण, याद रखिएगा, ये लेबर वाली बात हो रही है। आफ्टर तमिलनाडु चीफ मिनिस्टर की breakfast scheme, CM's breakfast scheme, आप जानते हैं, मैंने आपको ये लास्ट वीडियो में पढ़ाया था। पहली से दसवीं क्लास के बच्चों के लिए स्कूल में सीएम ब्रेकफास्ट स्कीम तेलंगाना में भी स्टार्ट की कर दी गई है, याद रखिएगा। नंबर वन ऑन स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, नंबर वन ऑन स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, क्लीन एयर की बात हो रही है, क्लीन एयर सर्वे की बात हो रही है। हम मान लेते हैं सब कुछ इंदौर ही है और इंदौर बहुत साफ है, तो इंदौर वाले खुश हो जाएंगे। Very good, that is actually the truth. उन्होंने यही किया है, तो क्लीन एयर सर्वे में भी इंदौर ही टॉप पर है। और आपको पता है आप हर बार इंदौर ही मार्क करके आते हो, तो इस बार भी इंदौर ही मार्क कर देना। सेकेंड नंबर पे आगरा है, थर्ड पे थाने। तो जो नया लग रहा है उसे याद कर लो, जो पुराना है उसे एज it is रट लो। इंदौर है क्लीन एयर के केस में, क्लीन एयर सर्वे में टॉप पे, सेकंड पे आगरा है, थर्ड पे थाने है। Hundred percent open defecation free plus model status Jammu and Kashmir. अब ये ओपन डेफिकेशन फ्री जब हम बोलते हैं तो उसका मतलब वो जो ओपन में टॉयलेट करता है, तो वो जो ओपन में टॉयलेट वाली बात है उससे फ्री, उससे मुक्त होना, ये ओपन डेफिकेशन फ्री है। जम्मू कश्मीर की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। ऊपर से रिविजन स्टार्ट करते हैं तेजी के साथ। ई कैबिनेट सिस्टम त्रिपुरा, त्रिपुरा, मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना अरुणाचल प्रदेश में, तमिलनाडु के बाद तेलंगाना ने भी कहा चलो हम भी ब्रेकफास्ट खिलाएंगे पहली से दसवीं के बच्चों को, तो chief minister breakfast scheme. Number one on स्वच्छ वायु सर्वेक्षण इंदौर है, फिर आगरा है, फिर थाने है। Hundred percent open defecation free plus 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 model Jammu Kashmir. Next question देखिए, बैंकिंग एंड फाइनेंस। जो बच्चे बैंकिंग की तैयारी नहीं कर रहे थोड़ा सा ब्रेक ले लो, आपके लिए सारा का सारा वीडियो इंपॉर्टेंट है बैंकिंग वालों के लिए। और जो बच्चे बैंकिंग की तैयारी नहीं कर रहे हो, आप कोई और एग्जाम दे रहे हो, डीएसएसबी, एसएससी, केंद्रीय विद्यालय, आप सीयूईटी, कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, चिंता मत करो, सब एग्जाम में Current Affairs आता है। आप लोग जब मुझे खुद मैसेज लिख के, कमेंट करके और मेल करके बताते हो, जिन एग्जाम्स के बारे में मैंने भी नहीं सुना होता उनमें भी क्वेश्चंस आ गए होते हैं। Current Affairs हर एग्जाम में सेम आता है लगभग, तो ध्यान से पढ़िए। अगर आपके एग्जाम में जीएस में सेक्शन है Current Affairs का तो क्वेश्चन पक्का ही से आएंगे, कोई और हैपनिंग्स हो नहीं रही है हमारे देश में जो मैं आपको पढ़ा नहीं रही हूँ। तो मैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ढूंढ के लाती हूँ। आपने लाइक नहीं दबाया तो प्लीज़ दबा दो। ज्वाइन करना चाहते हैं, हमसे पढ़ना चाहते हैं तो हमारे सारे टीचर्स आपकी मदद करेंगे। नंबर नीचे दिए गए हैं, डायल कर लीजिए, एग्जीक्यूटिव्स मदद करेंगे, या फिर आप online dot VIDYA GURU dot in पे जाके अपनी चॉइस का खुद कोर्स ले सकते हो। स्टार्ट करते हैं next question, banking and finance में क्या आ रहा है। यूपीआई लाइट एक्स।
देखिए यूपीआई लाइट आप ऑलरेडी जानते हो, यूपीआई लाइट यूपीआई जानते हो, यूपीआई लाइट एक्स क्या बात चल रही है? बात ये चल रही है आप ना पेमेंट करना चाहते हो offline. UPI lite X launch for offline payments. देखिए एनएफसी एक टेक्नोलॉजी है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन है कि जैसे देखिए बहुत ज़्यादा मैं आपको नहीं समझा पाऊंगी, थोड़ा सा ये समझिए और ना आपको इसमें बहुत ज़्यादा घुसने की ज़रूरत है। कोई दूसरा फ़ोन पास में है, टावर पास में है, उससे कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश कर लेगा, आप पेमेंट कर रहे हो, या फिर कनेक्शन लो डेटा वाला है या फिर कनेक्शन लो स्पीड वाला है, आप किसी तरीके से पेमेंट कर पाओगे ऑफलाइन। ये एनएफसी टेक्नोलॉजी जो है आपको हेल्प प्रोवाइड कराएगी। कह रहा है यूपीआई लाइट एक्स लॉन्च किया ऑफलाइन पेमेंट्स के लिए थ्रू वाया एनएफसी टेक्नोलॉजी। हो सकता है एनएफसी का फुल फॉर्म पूछ ले, इसलिए नियर फील्ड टेक्नोलॉजी मैंने लिख दिया है। ग्लोबल फिनटेक फेस्ट है, मुंबई में हुआ। आईसीआईसीआई बैंक के एमडी एंड सीईओ इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि ये सारे के सारे एसआईबीज हैं, सिस्टेमिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स हैं, बड़े बैंक्स हैं। आईसीआईसीआई के एमडी एंड सीईओ संदीप बख्शी बन गए हैं। शशिधरन जगदीशन जो हैं वो एचडीएफसी बैंक के एमडी एंड सीईओ बन गए हैं। दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, याद रखना, ये क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, आपको पता है। प्लीज लिख लो, प्लीज लिख लो। Head of RBI working group on expected credit loss based framework for provisions by bank. Head of RBI working group, RBI का वर्किंग ग्रुप का हेड, कौन सा working group? On expected credit loss based framework. तो expected credit loss based framework for provisioning by banks. अब ये जो वर्किंग ग्रुप बताया है, आरबीआई का वर्किंग ग्रुप है, पहले या, ये याद रखिए, क्रेडिट लॉस वो लोन वाले लॉस की बात हो रही है कि एक्सपेक्टेड कितना, तो उसको उस तरीके से याद करने की कोशिश करिए। एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस के ऊपर हम कह रहे हैं आरबीआई का वर्किंग ग्रुप का head R Narayan Swamy. UPI tap and pay on NFC enabled QR codes. UPI, UPI tap and pay, UPI tap and pay, ये NFC enabled QR codes, NFC enabled QR codes देख पा रहे हैं? एक बार रिवाइज करते हैं तेजी के साथ। UPI lite X launch for online payments via NFC technology. Global fintech fest in Mumbai. ICICI bank MD and CEO Sandeep Bakshi, HDFC bank MD and CEO Shashidharan Jagdishan और head of RBI working group, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आर नारायण स्वामी। क्वेश्चन पक्का आ जाएगा, आप देख लेना। UPI tap and pay NFC enabled QR code से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्पोर्ट्स अपडेट्स देखिए, स्पोर्ट्स अपडेट्स में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दोबारा से। जर्मनी ने जीता basketball world cup, FIBA, FIFA नहीं है ये, फीफा नहीं है क्योंकि फीफा का है फुटबॉल है और यहाँ पे फीबा का भी बास्केटबॉल है, तो वो बास्केटबॉल का जो वर्ल्ड कप 23 है वो सर्बिया को हरा के जर्मनी ने जीत लिया। ठीक है, जर्मनी ने जीता फीबा वर्ल्ड कप सर्बिया को हरा करके। बीसीसीआई का ऑफिशियल पार्टनर 2023 से 26 तक एसबीआई लाइफ रहेगा। ठीक है, ये लिख दिया मैंने, देख लीजिए। South Asian football federation, SAFF बोलिए आप इसे, अंडर 19 है। इंडिया ने, इंडिया ने चैंपियनशिप, ये अंडर 19 चैंपियनशिप पाकिस्तान को हरा के जीत ली और ये नेपाल में हो रहा था। ठीक है, तो वेन्यू नेपाल, हराया किसको? पाकिस्तान को। हराया किसको? पाकिस्तान को। इसीलिए याद रखिए, नेपाल, नेपाल इंडिया पाकिस्तान को हरा करके सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप जीत गया, नेपाल में हो रही थी। अच्छा, आप जरा पढ़िए, बढ़िया सी बात जो मैं कह रही थी ना, नेपाल बड़ा अच्छा कर रहा है स्पोर्ट्स के अंदर, तो सुनिए, कह रहा है first team to, to go to reach 300 plus run. T twenty कितना छोटा मैच है, है ना, उसमें 300 प्लस रन बनाना कितनी बड़ी बात है। कह रहा है first team to go 300, to touch 300 plus run in T twenty international match, और वो भी कौन? नेपाल। तो मैंने आपको पहले ही कहा था स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा करता हुआ नेपाल अगेंस्ट मंगोलिया। तो मंगोलिया को नेपाल ने, ध्यान से देखिए, नेपाल ने मंगोलिया के अगेंस्ट 300 प्लस रन्स बना लिए, वो भी टी ट्वेंटी मैच में। तो ये पहले ही ऐसी टीम बन गई है to reach this, this level. Fastest 50 और सेंचुरी बनाने वाले कुशल मल्ला जो नेपाल के हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फ्लैग बेयरर्स ओपनिंग। देखिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको एशियन गेम्स के बारे में बहुत कुछ पढ़ाने वाली हूँ। 19वें नंबर के एशियन गेम्स जो हो रहे थे, जिसके अंदर फ्लैग बेयरिंग जो सेरेमनी है, मतलब वो जो ओपनिंग सेरेमनी है फ्लैग बेयरिंग वाली, जिसमें हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन को ये फ्लैग बेयर करने का अवसर मिला, अपॉर्चुनिटी मिली। स्टार्ट करते हैं दोबारा से। जर्मनी ने बास्केटबॉल फीबा वर्ल्ड कप जीत लिया सर्बिया को हरा के। बीसीसीआई का ऑफिशियल पार्टनर एसबीआई लाइफ 2026 तक। इंडिया ने सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप पाकिस्तान को नेपाल में हरा के जीत ली। नेपाल पहली ऐसी टीम बन गई है जो इंटरनेशनल मैच में टी ट्वेंटी के 300 प्लस रन्स बना गई, जिसमें कुशल मल्ला तो 100 ही पार कर गए। Flag bearers opening of Asian Games nineteenth number के, जिसमें हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन को ये अपॉर्चुनिटी दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब ये है लास्ट पेज हमारा, लाइक नहीं दबाया प्लीज दबा दो। अगर आप अभी तक देख रहे हो तो आप बिल्कुल पढ़ने वाले बच्चे हो, ध्यान से सारे के सारे क्वेश्चन लिखने हैं आपको हर हाल में, please. Important days and dates. World rhino day 22 September को मनाया जाता है। वर्ल्ड राइनो डे 22 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड मैरीटाइम डे 28 सितंबर को, जिसका थीम मारपोल। एक्चुअल में ना ये मैरीटाइम पोल्यूशन की बात हो रही है। मैरीटाइम सी में शिप्स पोल्यूशन फैलाते हैं, सी में शिप्स पोल्यूशन फैलाते हैं, तो मैरीटाइम पोल्यूशन वाली वो वाली बात हो रही है। तो MARPOL at 50, world maritime day 28 September को थीम था इसका, MARPOL at 50, our commitment continues. हम साफ रखेंगे सी को, शिप्स इतना कूड़ा इतना पोल्यूशन नहीं मचाएंगे। That is what they are trying to say. World habitat day second October को, इस बार वाला एक्चुअल में अक्टूबर का पहला मंडे जो होता है वो वर्ल्ड हैबिटाट डे होता है, और इसीलिए पहला मंडे इस बार सेकेंड अक्टूबर को था तो वो वर्ल्ड हैबिटाट डे था। थीम इसका resilient urban economies, cities, resilient urban economies, cities as drivers of growth and recovery, cities as drivers of growth and recovery. थोड़ा सा मुश्किल है, टाइम लगेगा, एक ही बारी में नहीं याद हो जाएगा, दो तीन बार बोलिए याद हो जाएगा। World mental health day tenth October को, world mental health day tenth October को मनाया जाता है, जिसका theme mental health is a universal human right. Mental health is a universal human right. एक बार रिवाइज करते हैं तेजी के साथ। राइनो डे 22 सितंबर, मैरीटाइम डे 28 सितंबर, 2 अक्टूबर को वर्ल्ड हैबिटाट डे। मैंने पहले बोला था, मैंने कुछ अक्टूबर के क्वेश्चंस डाल दिए हैं, बट इतने सारे मिले नहीं अभी, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है मुझे। World habitat day second October, world mental health day tenth October को। और इसी के साथ हम पहुंच गए इस वीडियो के अंत में। रैप अप कर रही हूं मैं। Thank you so much for watching.